अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम यूनिट नंबर फोर में देखने जा रहे हैं कि हम साइंस से रिलेटेड बच्चों की किताबों को क्लासरूम में कैसे इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। उसमें हमारे पास साइंस स्टोरी बुक से रिलेटेड कुछ एग्जांपल्स हैं और वो हम देखते हैं। इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि हम साइंस को इंट्रोड्यूस ही क्यों करवाना चाहते हैं। साइंटिफिक का स्किल्स के अंदर एक बहुत ही अहम स्किल है जिसको हम कहते हैं ऑब्जर्वेशन। साइंटिफिक ऑब्जर्वेशन डेफिनेटली एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग किस्म की स्किल भी है और एक बहुत मुश्किल टर्मिनोलॉजी है, ये इतनी आसान नहीं है, लेकिन हम बच्चों को ऑब्जर्वेशन करना सिखाते हैं किस तरीके से, बुक्स के थ्रू भी और डायरेक्टली भी बच्चे ऑब्जर्व कर सकते हैं। क्लास के अंदर हम डिफरेंट चीज़ें लाते हैं और बच्चों को ऑब्जर्वेशन स्किल्स डेवलप करते हैं। इन ऑब्जर्वेशन स्किल्स को डेवलप करते हैं बच्चे, उसके बाद उस पर वो साइंटिफिक क्वेश्चन रेज करते हैं, आ, उन सवालों के जवाब ढूंढते हैं, उसके लिए उनके पास एक डाटा होता है। ये तमाम का तमाम जो प्रोसीजर है जब बच्चे एनिमल्स को पढ़ रहे होते हैं उनके ऊपर एक बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट डालता है और हम इसी को साइंटिफिक ऑब्जर्वेशन और बहुत ही इंपॉर्टेंट स्किल के नाम से जानते हैं। बच्चों की जो किताबें हमारे पास मौजूद हैं आ, उसके अंदर डेफिनेटली नेचर को ऑब्ज़र्व करना एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फिनोमेना है और बच्चे कहानियों की किताबों से किस किस्म से नेचर को ऑब्ज़र्व कर सकते हैं, दो किस्म की किताबें मौजूद हैं। एक है बैकयार्ड साइंस जिसके अंदर कुछ इस किस्म के एनिमल्स हैं और इंसेक्ट हैं या आपके एनिमल किंगडम से रिलेटेड चीज़ें हैं जो आपको आम नज़र आती हैं घर में, आपके लॉन में, आपके पार्क में, आपके स्कूल में, और कुछ हैं एग्जॉटिक इकोसिस्टम से रिलेटेड चीज़ें। एग्जॉटिक इकोसिस्टम में हमारे पास कुछ ऐसे हैबिटेट आ जाते हैं जहाँ हम नहीं जा सकते। मिसाल के तौर पे पाकिस्तान में रेन फॉरेस्ट जो हैं वो मौजूद नहीं है, सो अगर हम उसे पढ़ना चाहते हैं तो किताबें उसका बेहतरीन ज़रिया हैं। या ऐसे एनिमल्स जो आम तौर पे आबादियों के करीब नहीं रहते, लाइक नॉक्टर्नल एनिमल्स हैं, उनका जिक्र है। कुछ और एनिमल्स होते हैं जो कि हमारी आबादियों से बहुत दूर होते हैं और उन्हें हमें डायरेक्टली ऑब्जर्व करना बहुत ही मुश्किल होता है। तो कहानियों की किताबों में और तस्वीरों में हम उन चीज़ों को प्रॉपरली ऑब्जर्व कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर हम बच्चों को फील्ड ट्रिप्स पे ले जाएं या कम्युनिटी प्रिजर्वेशन प्रोजेक्ट पे लेके जाएं और वो दिखाएं और उनको कहें कि वो इर्द गिर्द अपनी सराउंडिंग में जो भी चीज़ें मौजूद हैं, चाहे वो एनिमल्स हैं या प्लांट्स हैं, उनको प्रॉपरली ऑब्जर्व करें, साइंटिफिक ऑब्जर्वेशन चार्ट्स के मुताबिक, डेट्स के मुताबिक डाटा कलेक्शन करें, तो ये तमाम चीज़ें बच्चों की ना सिर्फ स्टोरी रीडिंग में ऐड ऑन करती हैं बल्कि उनके साइंटिफिक नॉलेज में भी ऐड ऑन करती हैं। और हमारे पास किस किस्म की साइंस से रिलेटेड किताबें मौजूद हैं? एनिमल्स बायोग्राफीज़ मौजूद हैं। अब इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर वो कहानियाँ होती हैं जो जानवरों के बारे में हैं, उनकी ज़िंदगी के बारे में हैं, उनके लाइफ साइकिल के बारे में हैं। इनमें तस्वीर होती हैं और एक पूरा लाइफ साइकिल जो होता है एनिमल का वो उसके अंदर मौजूद होता है, चाहे उसे एक साल लगता हो एक स्टेज से दूसरी स्टेज तक या आखिरी स्टेज तक पहुंचने में।
तो पूरा साल बच्चे जाके एक्चुअली जानवर को तो नहीं ऑब्ज़र्व कर सकते, पर कहानी में उसकी तमाम स्टेजेस को पिक्चर्स में, इलस्ट्रेशंस में और उसकी एक्सप्लेनेशन में देख सकते हैं। आ, उसके अंदर और चीज़ें जो मौजूद होती हैं एनिमल बायोग्राफीज़ में, वो ये होती हैं कि वक्त के साथ साथ क्या तब्दीलियाँ आ रही हैं हमारे सिस्टम में, हमारे एनवायरनमेंट में, जिसकी वजह से एनिमल्स के नेचुरल हैबिटेट जो हैं वो इफ़ेक्ट हो रहे हैं, उनकी ग्रोथ इफ़ेक्ट हो रही है, उनकी तादाद इफ़ेक्ट हो रही है। इसमें एनिमल्स की हिस्ट्रीज़ भी मौजूद होती हैं, उनके सर्वाइवल की कहानियाँ भी मौजूद होती हैं और इस तरीके से हमें पता चल जाता है कि किस किस्म के जानवर हमारे इर्द गिर्द रहते हैं और हमारे अपने एक्शन से कैसे हमारे इर्द गिर्द जो मखलूक है उसकी हैबिटेट जो है इफ़ेक्ट हो रही है। अब इसमें एक बहुत ही बेहतरीन कहानी की एग्जांपल आपके सामने है, जिसको हम गो थ्रू कर चुके हैं और जिसका नाम है द वेरी हंग्री कैटरपिलर। आपको याद होगा ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है और इसमें पिक्चर्स हैं हर सफ़े पे और ये आपके तीन साल, चार साल, पाँच साल के बच्चे के लिए बेहतरीन बुक है, जिसके अंदर वो ये देख सकते हैं कि एक कैटरपिलर कैसे मुख्तलिफ फेजेस से गुजरते हुए बटरफ्लाई बन जाती है। मे बी इसको डायरेक्टली देखना छोटे बच्चों के लिए मुश्किल है, आपका दिखाना मुश्किल है। अगली जो किताबें हैं वो प्रिजर्वेशन से रिलेटेड हैं। प्रिजर्वेशन एक ऐसा कॉमन कॉन्सेप्ट है जिसके ऊपर आजकल बहुत ज़ोर दिया जा रहा है और इसका बुनियादी मकसद ये है कि जो स्पीशीज़ ख़त्म हो रही हैं हमारी दुनिया से, एक्सटिंक्ट हो रही हैं, उनको कैसे प्रिजर्व किया जा सकता है, कैसे बचाया जा सकता है। और हम इसके अंदर क्या दिखाते हैं कि इंसानों का और जानवरों का और तमाम मखलूक का आपस में कितना इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप है और जो हम डिसीजन मेकिंग कर रहे होते हैं अपनी ज़िंदगी के लिए, शहरों के लिए, कैसे वो इनके हैबिटेट पर असर करते हैं और कैसे पूरे इन्वायरमेंट को और इनके पूरे हैबिटेट को चेंज कर देते हैं। तो जब यंग बच्चों को हम इस किस्म के कॉन्सेप्ट पढ़ाते हैं तो डेफिनेटली बच्चों को इन कॉन्सेप्ट में इंटरेस्ट डेवलप होता है। वो अपने इन्वायरमेंट को समझने की कोशिश करते हैं, पौधों और जानवरों को समझने की कोशिश करते हैं, नेचुरल इवेंट्स को समझने की कोशिश करते हैं और वो इनकरेज होते हैं कि वो इसको प्रिजर्व करने के लिए इसके लिए काम करें और अपने अंदर ऐसी वैल्यूज़ डेवलप करें आज जिससे ये प्रिजर्वेशन जो है पॉसिबल हो सके। डियर स्टूडेंट, इसके लिए आपके पास एक बहुत ही अच्छी एग्जांपल है कहानी की, इसका नाम है डोंट लेट देम डिसअपियर। ये बच्चों की एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है। इसके अंदर भी पिक्चर्स अवेलेबल हैं और उन एनिमल्स का जिक्र भी है, उनका नाम भी है, उनकी पिक्चर्स भी हैं आज इनके एक्सटेंशन का ख़तरा है। तो हम ऐसी कहानियाँ बच्चों को दिखा सकते हैं, पढ़ा सकते हैं, जिससे बच्चों का इंटरेस्ट भी रिटेन रहेगा और उनकी नॉलेज भी डेवलप होगी।